गंदी जी की गांदी जी लॉट के आए थे बही गंदी जी लॉट की आचुके थे जैन्वरी नाइंटीन फिप्टिन में गंदी जी लॉट के आया कहां से एक अफ devient भाई यह कहां से तो और सो ऌने के बाद है यह इंडिया में आए और इंडिया में आके उन्होंने क्या किया भई बहुत बड़े लेबल पर प्रोटेस्ट गया जब वो अफ्रीका से आए तो अपने साथ एक बहुत भेथरीन कॉंसेप्ट ले के आए उस कॉंसेप्ट को कहा गया सत्यग्रा मुमेंट और इस कॉंसेप्ट में बिसकर ये था कि सत्यकी रहा पे चलना ठीक है वो भी विटाउट वाइलेंस नौन वाइलेंस के साथ और आपको पता है कि भई इस इस दा टॉपिक आपको सिर्फ का यात रखना है एक वडिया स्रक्तना यस रखना है दिस केक से मगानुजव से विडात ए्पश सोरुपिक नीरेंस के वह एक प्शट पराइट हम्हा सेयोस्र नमेंस φाब्श the trick the simplest cake आपको याद रखना है सबसे पहले C और चलिए देखते हैं तीनों में क्या हुआ गांदी जी 1915 में आज चुके थे 1915 माने बाद 1916 एक साल वो पूरी तरी किसा इंडिया को उनों विजिट किया और 1970 से अपने काम से लग गया सबसे पहले बात करते हैं वो कहा गया सबसे पहले याद रखी 1970 आपको कुछ चीज़े आपको याद रखने होंगी जिसमें सबसे पहले की बात करते हैं सबसे पहले गांदी जी गयते हैं 1917 में कहा गया चंपरन हमने कहा C से आपको याखता है केक में C मतलब अब यहां पर बड़ा बिगार सिस्टम था इंडिगो प्लांटेशन वरकर्स को फोर्स किया जाता था तो ग्रो इंडिगो प्लांट और हम जानते कि इंडिगो प्लांट लगाते हैं तो सॉल की फर्टिर्टी बहुत स्पीड के साथ खतम हो जाती है तो जैसे गांदी को पता चला कि यहां पर जो स्ट्रगल है यहां पर जो पॉलिसीस हैं बिटिसस की बड़ी ऑप्रेसिव हैं और फोर्सफुली किसानों से इंडिगो उगवाया जाता है तो गांदी जी पहुंचे चंपराण और इंडिया का पहला सत्य अग्राम मुमन रोन रोन चंपराण के अंदर किया और यहां पर बिटिसस ने फिर यह उप्रेसिव पॉलिसी हो खतम कर जिया और गांदी की यहां पर जीत हो चुकी सिर्वात करते हैं दूसरे के साथ अगर आपको याद हो अब वो गयते खेड़ा केक में सीफोर चंपराण अब के पर आ जाते हैं सीथा 1918 में गांदी जी गया खेड़ा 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 अजा पार्ट अब यहां पर आपको पता है कि खेड़ा के अंदर बहुत हाई लिवल पे क्या होता था Mm cheeseखेड़ा औल जाथ yeah guys टेक्सेस पीजेंट से लिए जाता रा यॉनोग दम हम को पीजएंड़ फारमर से बहुत ज्यादा टेक्सस को रही जाता था जाता था भई ब्रटीश है तो दोरा लेकिन उस सामय क्या हुआ है ब्रदोट कंदर एक दया लिते कर्ण Crime से कुछ नॉट भी एवल टू पे दी रिवेन्यू भही रिवेन्यू नहीं दे पा रहे थे तो उनसे फोर्स फिली रिवोन ले लिया जा रहा था तो गांधी को जैसी पता चला वह पहुंच गए खेड़ा और खेड़ा वह जाने के बाद उन्होंने गिया मुमेंट जो कि था 211 वह सब्कुर्णहां भांधी जीड़े शुरबात करते हैं तीससर की साथ कहां पर ते गांधी पहुंच चुके ते लिया प्र से ही है 1918 में गांदी पहुंचे हमदाबाद हमदाबाद को क्या था कि बहुत सारी कोटन इंडिस्ट्री से हमदाबाद गुजरात के अंदर और वहाँ पे फुरकर्स की कंडिशन बुड़ी वेका थे काम उनसे बहुत जादा कराया जाता था पैसा उनको बिलकुल नहीं दिया जाता था बहुत कम पैसान को दिये जाता था कोई सेंटिशन कोई हैल्थ फैसलीटिस वहाँ पे नहीं थी तो गांदी ने लोगों के लिए क्या किया सत्यगर मुवमेंट किया और अल्टिमेटली यह लोग जीत गए तो आई होप कि आपको तीने सत्यगर मुवमेंट बहुत बढ खेड़ा के ठीक है खेड़ा में देखा खेड़ा में देखा कि कैसे विमार के चलते हुए क्रॉप फैलो हो चुका था किशान सो ट्रेक्स लिया जा रहा था गांदी ने प्रोटेस्ट किया जिद गए और एफ और हम्दबाद को टन दिल बखस के लिए किया एट थैंक यू झाल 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 झाल